फाइव एकड़ में बना हुआ ये three B H K premium apartments villa floors हैं, जहाँ पे आपको मिलने वाली हैं मल्टीपल एम्यूनिटीज़। अगर आप यहाँ पे फ्लैट बाय करते हैं, बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में आपको ये फ्लैट्स मिल रहे हैं। आ, बात करूंगी लोकेशन की तो Zirakpur नंगला रोड पे आपके ये फ्लैट्स रहने वाले हैं। हम करेंगे पूरी डिटेल के ऊपर बात, उससे पहले आप देखिए कुछ clips. Hey everyone, this is Tarannum Khan, your host. Welcome back to our channel Tricity Property Guru. तो आज मैं दोबारा आ गई हूँ एक नई वीडियो के साथ। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी एक थ्री बी एच के apartment, पूरा कंप्लीट फाइव एकड़ का प्रोजेक्ट है। जैसे मैंने आपको बताया मल्टीपल एम्यूनिटीज मिलेंगी। गाइस, आज जो प्रोजेक्ट मैं आपको दिखाने वाली हूँ इसमें आपको सारे जो अपार्टमेंट्स हैं वो पार्क फेसिंग मिलने वाले हैं and both side open apartments रहेंगे। साइज भी काफ़ी अच्छा है अपार्टमेंट का और अगर लोकेशन की बात करूँगी तो वो भी काफ़ी अच्छी है। सिक्योर टाउनशिप आ जाएगी, पूरी गेटेड टाउनशिप आ जाएगी। मेन गेट आप मेरे पीछे देख सकते हैं हमारी टाउनशिप का, जिसका नाम है ग्रीन वैली रेजिडेंशिया। Zirakpur आपका चंडीगढ़ अम्बाला हाईवे आ जाता है, Zirakpur में लोकेटेड है। एंड मेनली अगर बात करूंगी तो नंगला रोड पे आपका ये प्रोजेक्ट रहेगा। तो आइए चलते हैं अंदर एंड हमारा बाकी का प्रोजेक्ट चेकआउट करते हैं। आइए। सो गाइस, टोटल अगर बात करूंगी तो प्रोजेक्ट में 200 फ्लैट्स रहेंगे। सिंगल इन्वेंट्री है, थ्री बी एच के फ्लैट रहेंगे आपके सारे। एंड सेंटर में आपका बिल्कुल पार्क आ जाएगा एंड दोनों साइड आपके अपार्टमेंट्स रहेंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपके अपार्टमेंट्स बने हुए हैं। यहाँ पे सामने आपका पार्क आ जाएगा। कंप्लीटली अगर बात करूँगी तो प्रोजेक्ट में आपको एक एकड़ में पूरा ग्रीन एरिया प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसमें आपका सेंटर में पार्क आ जाएगा, जिसमें आपकी सिटिंग स्पेसेस हैं, आपके ग्रीन स्पेसेस हैं, प्लांट्स लगाए हुए हैं आपके अच्छे अच्छे, बहुत ही सुंदर सी डेकोरेशन आप इसमें देख सकते हैं। गजीबोज आ जाएंगे आपके। जब भी आपके पास टाइम होगा आप पार्क में बैठ सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, वॉकिंग ट्रैक्स आपके आ जाएंगे, जॉगिंग ट्रैक्स रहेंगे। उसके अलावा अगर मैं प्रोजेक्ट में एम्यूनिटीज़ की बात करूंगी तो प्रोजेक्ट में आपको क्लब हाउस भी मिल जाएगा, जो आपका टेन थाउजेंड स्क्वायर फीट का रहेगा, जिसमें अगेन आपको मल्टीपल एम्यूनिटीज़ आ जाएंगी, जैसे कि आपका इंडोर गेम्स हो गया, kids play area, swimming pool, gymnasium हो गया, आपका पार्टी हॉल हो गया, जहाँ पे आप अपने जो इवेंट्स हैं उनको सेलिब्रेट कर सकते हैं अपने लव्ड वंस के साथ। एंड जब भी आपके पास टाइम हो आप बाकी चीज़ों का भी मज़ा ले सकते हैं, जैसे आपका स्विमिंग पूल हो गया, इंडोर गेम्स हो गई एक्सेट्रा। तो आइए चलते हैं अब आ, हमारा apartment चेकआउट कराती हूँ आपको, जो आ जाएगा आपका एस प्लस फोर कंसेप्ट के साथ, जो आपको विद लिफ्ट मिलने वाला है। तो कुछ इस तरीके का एलिवेशन है हमारे फ्लैट्स का, जो आप मेरे पीछे यहाँ पे देख सकते हैं। बोथ साइड ओपन apartment आ जाएंगे एंड सारे ही apartment, जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि पार्क फेसिंग रहने वाले हैं। तो आप ये apartment देख सकते हैं, आपका फ्रंट बालकनी आ जाएगा, सामने आपका पूरा पार्क है यहाँ पे। आइए चलते हैं ऊपर, सैंपल apartment दिखाती हूँ आपको। सैंपल apartment में जाने से पहले मैं यहाँ पे आपको पार्किंग एरिया दिखा देती हूँ। पार्किंग एरिया सारा आपका स्टिल्ट में रहेगा, जैसे कि आप देख रहे हैं। पर फ्लैट को वन स्पेस अलॉट किया जाएगा विद द परचेज। यहाँ पे आ जाएगी हमारी लिफ्ट, जिससे आप अपने फ्लैट के लिए एक्सेस कर सकते हैं। इस साइड स्टेयर्स आएंगी, दोनों में से जो आपको चूज करना हो आप कर सकते हैं। हम स्टेयर्स से जाएंगे। गाइज uh, मैं सोच रही थी ना कि हमेशा ना हम आपको सैंपल्स दिखाते हैं, तो सैंपल में ये होता है कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप कंफ्यूज भी हो जाते हो क्या मिलना है साथ में, क्या नहीं मिलना है, या फिर जो आपको apartment हैंड ओवर होगा वो किस तरीके का रहेगा। तो एक लुक मैं आपको एक्चुअल apartment का भी यहाँ पे दिखाने वाली हूँ, उसके बाद हम सैंपल में चलेंगे। सो uh, गाइज यहाँ पे दोनों फ्लैट्स आ जाएंगे हमारे। यहाँ पे हमारा सैंपल apartment है, यहाँ पे एक्चुअल apartment है। पहले आपको एक्चुअल दिखाऊंगी, उसके बाद हम चलेंगे सैंपल में। आइए। सो so, uh, कुछ इस तरीके का आपका मेन डोर रहने वाला है एंड जैसे आप अंदर एंटर करेंगे सबसे पहले आ जाएगा यहाँ पे हमारा ड्राइंग एरिया, जो आपका लिविंग स्पेस रहेगा। तो यहाँ से गाइज मैं आपको एक्चुअल इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको प्रॉपर साइज का आइडिया लग जाए कि apartment में कितना साइज रहने वाला है। सो so, कुछ इस तरीके का आपका ड्राइंग एरिया रहेगा, बालकनी इसके साथ कनेक्टेड रहेगी, सिक्स फीट वाइड बालकनी है। फॉल सीलिंग आपको ड्राइंग में, डाइनिंग में, आपके किचन में एंड एक बेडरूम में विद द परचेज प्रोवाइड की जाएगी। डिजाइन कुछ इस तरीके का रहेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। देन यहाँ पे आ जाएगा हमारा ये किचन, जहाँ पे कैबिनेट्स वगैरह भी प्रॉपरली लगे नहीं हुए हैं, बट आपको आइडिया लग जाएगा जब भी आप बाय करेंगे तो ये तो आपको पूरा फिनिशिंग के साथ मिलने वाला है। सो, ये आपका सारा कुकिंग काउंटर आ जाएगा। यहाँ पे आपके हॉब के लिए स्पेस रहेगा, चिमनी के लिए स्पेस रहेगा। आपका कैबिनेट्स में आपको दो डिफरेंट टाइप के कैबिनेट्स मिल जाएंगे। एक आपके हाइड्रोलिक ओपनर के साथ ये ब्लैक ग्लास आपको मिल जाएगा। कुछ आपके इस तरीके के सिंपल रहने वाले हैं, जहाँ पे अंदर आपको स्पेस मिल जाएगा अपने बर्तन वगैरह रखने का। डुअल सिंक रहेगा। देन यहाँ पे आ जाएगा आपका डाइनिंग स्पेस, जो आप देख सकते हैं। इजीली यहाँ पे four to five seater dining table आप लगा सकते हैं। फॉल सीलिंग यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ऊपर। सो ये आ जाएंगे हमारे तीनों बेडरूम्स। आइए, सो ये है हमारा फर्स्ट बेडरूम, <clears throat> जिसमें आपको जो कबर्ड्स हैं वो कुछ इस तरीके के मिलेंगे, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं विद द परचेज। इसके साथ भी बालकनी कनेक्टेड है। मैंने जैसे बताया ही था कि दोनों साइड से ओपन है आपका जो apartment है। यहाँ आ जाएगा वॉशरूम।
बेसिन रहेगा, देन इस साइड सीट आ जाएगा, बाथिंग सेक्शन ये अभी क्लीन नहीं है तो मैं आपको पूरा नहीं दिखाऊंगी। देन ये आ जाएगा हमारा सेकंड बेडरूम। सो कुछ इस तरीके का स्पेस रहेगा, सेम बालकनी कनेक्टेड है, सिक्स फीट वाइड बालकनी है। यहाँ पे आ जाएगी एसी की डक्टिंग एंड यहाँ पे रहेंगे कबर्ड्स जो आपके विद स्लाइडिंग डोर रहेंगे। ये आ जाएगा वॉशरूम, अगेन क्लीन नहीं है तो मैं आपको नहीं दिखाऊंगी। बट वॉशरूम में ना आपको जो फिटिंग्स है वो आपकी सारी होके मिलेंगी, कंप्लीट आपको वॉशरूम्स मिलने वाले हैं। सो, ये आ जाएगा हमारा थर्ड बेडरूम, कुछ इस तरीके के कबर्ड आ जाएंगे। डिजाइन आप देख सकते हैं काफी अच्छा है, इसके साथ भी बालकनी कनेक्टेड है। यहाँ पे आ जाएगा हमारा वॉशरूम। सो गाइज ये था हमारा एक्चुअल apartment जो कुछ इस तरीके का मिलेगा आपको जब भी आप फ्लैट परचेज करेंगे। इसमें अभी थोड़ा सा फिनिशिंग का काम होना बाकी है, तो आप जो चीज़ें आपने इधर उधर देखी उनको इग्नोर कर दीजिएगा। अब चलते हैं सैंपल में एंड सैंपल दिखाती हूँ आपको। सो, सैंपल में ना आपको ये आइडिया लग जाएगा कि आपका जो घर है उसका जो स्पेस है उसको यूटिलाइज किस तरीके से करना है, कितना फर्नीचर आप ऐड कर सकते हैं, कितना स्पेस आपके पास बचने वाला है, किस तरीके का इंटीरियर आप करवा सकते हैं। आइडियाज भी आपको काफी अच्छे मिल जाएंगे। आइए, सो वेलकम होम गाइज, ये है हमारा सैंपल apartment. सेम ये आपका ड्राइंग एरिया आ जाएगा जैसे आप अंदर एंटर करेंगे। इसको अगर आप देखेंगे इन्होंने बहुत ही ब्यूटीफुली इसको डेकोरेट किया हुआ है, बहुत ही रॉयल सा फील आपको यहाँ पे आने वाला है। और अगर हम थीम की बात करेंगे तो क्रीम एंड गोल्डन थीम यहाँ पे इन्होंने रखा हुआ है। Uh, साथ में अगर बात करेंगे तो इसके साथ भी आपका जो बालकनी है वो कनेक्टेड आ जाएगा, जो आपका सेम मास्टर बेडरूम के साथ भी कनेक्टेड है, तो वो मैं आपको वहां से दिखाऊंगी। सो फॉल सीलिंग आप देख सकते हैं जो कुछ इसी तरीके का आपको विद द परचेज भी मिलने वाला है। बीच में लाइटिंग uh, देख सकते हैं आप, झूमर लगा हुआ है बहुत ही ब्यूटीफुल सा, तो कुछ यहाँ से आइडियाज भी ले सकते हैं। यहाँ पे रहेगी आपकी एसी की डक्टिंग। एंड जैसे ही एक और चीज दिखाती हूँ, इस साइड अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे इन्होंने मिरर वर्क कर रखा है। मिरर uh, का फायदा ये होता है कि जब भी आप अपने घर में इसको यूज करते हैं तो आपका जो घर है वो बहुत ज्यादा स्पेशियस फील करवाता है आपको, क्योंकि आप मिरर में चीजों की रिफ्लेक्शन देख सकते हैं तो वो आपको काफी ज्यादा स्पेशियस लगता है। तो आप भी यूज कर सकते हैं अपने घर में ज्यादा से ज्यादा मिरर। देन यहाँ पे आ जाएगा हमारा किचन एंड यहाँ रहेगा हमारा डाइनिंग एरिया। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अपने डाइनिंग, वहां पे भी बताया था मैंने कि four to five seater dining table आप इजीली लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थ्री सीटर ये है आपका, थ्री ये आ जाएगा, लाइक टू भी यूज कर सकते हैं, थ्री भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना स्पेस अरेंज कर सकते हैं। यहाँ पे भी फॉल सीलिंग जो आप देख रहे हैं ना, ये काफी ब्यूटीफुल डिजाइन है जिसमें वुडन का यूज है, मिरर का यूज है, हैंगिंग लाइट्स आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो कुछ आप भी ऐसा करवा सकते हैं अपने डाइनिंग एरिया में अगर आपको पसंद आया हो।
देन यहाँ आ जाएगा हमारा फुली मॉडुलर किचन, जो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। स्पेस की बात करूंगी तो वो भी काफी अच्छा है, पूरा ओपन किचन आपको मिलने वाला है। स्पेसिफिकेशंस की बात करेंगे तो ये आपका कुकिंग काउंटर आ जाएगा, जैसा आपने उधर भी देखा था। ये आपका हॉब के लिए स्पेस, चिमनी यहाँ पे आ जाएगी आपकी। देन अपर कैबिनेट्स सेम ऐसे ही रहेंगे आपके, आ, कुछ आपके ब्लैक ग्लास के साथ रहेंगे, कुछ आपके सिंपल डोर्स के साथ रहेंगे। स्टोरेज को आप देखिए कि अरेंज भी इन्होंने काफी अच्छे तरीके से कर रखा है कि जहां कोई भी स्पेस है वो वेस्ट नहीं जाना चाहिए। कमिंग टू दिस साइड, यहाँ पे आपका डुअल सिंक आ जाएगा, जहाँ पे ऊपर अगेन आपके कैबिनेट्स रहेंगे। यहाँ पे आप अपने यूटेंसिल्स वगैरह वॉश करके रख सकते हो। प्लस गाइज आपको ना यहाँ दोनों साइड विंडोज मिल रही हैं, यहाँ पे भी है वहां पे भी है, तो काफी सारे फायदे हो जाते हैं। वहां से आप कभी भी चेकआउट कर सकते हो अगर कोई भी आपका बेल रिंग करता है, कोई भी आपको मीट करने के लिए आता है, लाइटिंग के लिए, ventilation के लिए भी काफी अच्छी चीज आ जाती है। सो, ये था हमारा किचन, हमारा डाइनिंग, ड्राइंग। अब हमने आउटर पार्ट सारे कंप्लीट कर लिए हैं, अब हम चलेंगे रूम्स की तरफ। तो सबसे पहला रूम यहाँ आ जाएगा हमारा। So it's a master bedroom. आप इसकी डेकोरेशन से, साइज से आइडिया लगा सकते हैं। डिजाइनिंग भी आप देख सकते हैं, काफी ब्यूटीफुली इन्होंने इस रूम को डेकोरेट कर रखा है। आप भी आइडियाज ले सकते हैं अपने रूम के लिए। किंग साइज बेड आ गया है आपका, साइड टेबल्स आ गए हैं। उसके बाद मेरे पास इतना स्पेस बच जाता है कि मैं अपने कबर्ड्स इजीली ओपन कर सकती हूँ। एज यू कैन सी, ये कबर्ड्स आपके एज इट इज मिलेंगे, मैंने आपको उधर भी दिखाए थे। uh, साथ में अगर बात करेंगे फॉल सीलिंग, तो जैसे मैंने आपको ऑप्शन दिया था कि ड्राइंग, डाइनिंग, किचन के साथ एक रूम में भी आप फॉल सीलिंग करवा सकते हो, वो अपनी मर्जी है आपकी। यहाँ आ जाएगा हमारा बालकनी। बालकनी में जो आपका ये डोर रहेगा ये विद टफन ग्लास रहेगा, जो आपका साउंड प्रूफ है। जैसे कि आपने देखा ही होगा, जैसे मैंने इसको ओपन किया तो साउंड काफी ज्यादा आ रहा है बाहर से। सो, कुछ इस तरीके का स्पेस रहेगा बालकनी में, आप देख सकते हैं। आ, कुछ इस तरीके से सिटिंग स्पेसेस अरेंज कर सकते हैं आप भी अपने बालकनी में। काफी वाइड है, सिक्स फीट बड़ी बालकनी आपको मिलने वाली है, जो आपके ड्राइंग एरिया एंड आपके मास्टर बेडरूम के साथ कनेक्टेड रहेगी। स्पेस uh, काफ़ी अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं आप भी, प्लांट्स वगैरह लगा सकते हैं, झूला लगा सकते हैं, ऐसा कुछ टेबल चेयर ऐड कर सकते हैं। फॉर द सिक्योरिटी पर्पज आपका जो रेलिंग का हाइट है वो भी काफ़ी अच्छा है। सामने बिल्कुल आपको पार्क का व्यू मिल जाता है यहाँ से। सो, ये थी हमारी बालकनी जो हमारे मास्टर बेडरूम के साथ कनेक्टेड थी। यहीं पे ही सामने वाली वॉल पे आ जाएगा आपका एलईडी पैनल के लिए स्पेस, यहाँ पे देख सकते हैं आप। देन यहाँ रहेगी एसी की डक्टिंग एंड आवर वॉशरूम।
सो गाइज, वॉशरूम जैसा कि आप देख रहे हैं एज इट इज आपको ऐसा ही प्रोवाइड किया जाएगा। स्टार्टिंग में यहाँ पे बेसिन आ जाएगा, जैगवार की कंप्लीट फिटिंग्स रहेंगी, एंड इस साइड आ जाएगा आपका सीट, यहाँ पे बाथिंग सेक्शन रहेगा and for the light and ventilation आपका विंडो भी प्रोवाइडेड है यहाँ पे। सो, ये था हमारा first bedroom. Now let's head towards our second bedroom. तो यहाँ रहेगा second bedroom and third bedroom. आइए पहले ये देखते हैं। Wow guys, look at the theme first. Wow, आप भी यहाँ से ऑप्ट कर सकते हैं आइडियाज कि कौन-कौन से कलर्स अगर आप अपने रूम में ऐड करते हैं तो वो किस तरीके का बन जाता है। आपको भी अगर थोड़े से डार्क कलर्स पसंद हैं या फिर लाइट कलर्स पसंद है, क्योंकि ये तीन रूम हैं, तीनों में आपको अलग-अलग डिजाइन्स मिल जाएंगे, अलग-अलग थीम्स मिल जाएंगी, तो आप यहाँ से आइडियाज ऑप्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पे भी आपका बेड लगा हुआ है, साइड टेबल्स हैं, फिर भी मेरे पास वॉक करने के लिए काफी स्पेस बच जाता है आपकी बालकनी में जाने के लिए। सामने वाली वॉल पे आ जाता है एलईडी पैनल के लिए स्पेस, जो आप देख सकते हैं, जहाँ पे आप अपना एलईडी पैनल लगा सकते हैं। And here comes your AC की डक्टिंग एंड देन ये आ जाएगा आपका closet area, then your washroom. Sliding door के साथ आपके क्लोजेट्स रहेंगे, देख सकते हैं काफी अच्छा लेआउट है। देन आपका जो वॉशरूम रहेगा वो कुछ इस तरीके का रहेगा। स्टार्टिंग में यहाँ पे बेसिन आ जाएगा आपका, then seat and your complete bathing section. Tiles आप देखेंगे गाइस, काफी अच्छा कॉम्बिनेशन है, ब्लैक एंड, uh, ये आपका kind of grey white combination आ जाएगा, तो काफी अच्छा है। आप भी यहाँ से आइडियाज ले सकते हैं क्योंकि वॉशरूम भी सुंदर होना चाहिए यार, सच में। हाँ, सो, इसमें बालकनी भी कनेक्टेड है आपकी, जो मैं आपको थर्ड बेडरूम से दिखाऊंगी, हमारा नेक्स्ट बेडरूम। तो this is our third bedroom. Size आप देखिए पहले, काफी बड़ा रूम है। जैसे कि मैंने पहले भी बोला था कि हर रूम में आपको अलग डिजाइन, अलग कलर्स, अलग थीम देखने को मिल जाएगी, तो यहाँ पे भी देख सकते हो डिजाइन काफी अच्छा है, मतलब एक सिंपल सोबर रूम जैसा होना चाहिए उस तरीके का रूम है ये, तो आप भी यहाँ से आइडियाज ले सकते हैं। कबर्ड्स यहाँ रहेंगे, कुछ इस तरीके का स्पेस आ जाएगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे बेड के पीछे भी यहाँ पे इन्होंने वुडन पैनलिंग करवा रखा है, तो आप भी कुछ इस तरीके का करवा सकते हैं अपने, अ, बेड के पीछे वाली वॉल पे। इस साइड आ जाएगा एलईडी पैनल के लिए स्पेस। देन इस साइड, अ, आप लाइक यहाँ पे देखिए कि बेड लगा हुआ है आपका, उसके बाद भी इतना स्पेस बच जाता है कि आप यहाँ पे एक स्टडी टेबल बना सकते हो या फिर अलग से एक ड्रेसिंग टेबल बना सकते हो। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये काइंड ऑफ बोथ इन्होंने यहाँ पे बना रखा है कि मिरर भी लगा रखा है, साथ में चेयर भी, आप स्टडी भी कर सकते हैं, एज अ ड्रेसिंग टेबल भी यूज किया जा सकता है। यहाँ पे रहेगी एसी की ducting and here comes our washroom. So ये रहेगा हमारा वॉशरूम। स्टार्टिंग में सबसे पहले basin, seat, then your bathing section. Tiles यहाँ पे भी देख सकते हैं आप, थोड़ी सी ग्लॉसी लुक में आ जाएंगी, काइंड ऑफ फ्लोरिंग सारी आपकी एंटीस्किड रहेगी। For the light and ventilation आपका विंडो भी प्रोवाइडेड रहेगा।
एंड then in last हम देखेंगे हमारी बालकनी, जो हमारे घर की बैक बालकनी है। एंड नाउ हम देखेंगे हमारी घर की last balcony. So six feet wide balcony है, घर की बैक बालकनी है ये। बेसिकली आपके second bedroom and third bedroom के साथ कनेक्टेड रहेगी। स्पेस काफ़ी अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज हो सकता है, काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हो, और झूला लगा सकते हो, प्लांट्स लगा सकते हो, या फिर अपने बैठने के लिए डिफरेंट डिफरेंट स्पेसेस क्रिएट कर सकते हो। अपना वॉशिंग वगैरह का एक्टिविटी यहाँ पे कर सकते हो, क्योंकि टैप्स वगैरह यहाँ पे आप देख सकते हैं, टैप प्रोवाइडेड है आपका। And for the security purpose जो रेलिंग का हाइट है वो भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। सो, ये थी हमारे घर की बैक बालकनी। सो गाइज ये थी हमारे घर की बैक बालकनी। अब इसी के साथ हमारे घर का टूर कंप्लीट होता है। आपको ये घर कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। apartment की साइज की बात करूं, आई थिंक मैं आपको साइज बताना पहले भूल गई थी। 1737 स्क्वायर फीट का ये थ्री बी एच के रहने वाला है। Again I repeat, both side open है, पार्क फेसिंग सारे अपार्टमेंट्स रहेंगे, मल्टीपल अम्यूनिटीज मिलेंगी, 10,000 स्क्वायर फीट का क्लब हाउस रहेगा। लोकेशन की बात करेंगे तो वो भी काफी अच्छी है, नंगला रोड है आपका Zirakpur का, चंडीगढ़ अंबाला हाईवे के साथ कनेक्टेड रहेगा। अ, बात करूंगी नियर बाय प्लेसेस की तो वो भी आपको काफी मेजर हॉटस्पॉट साथ में मिल जाएंगे, जैसे आपका मानव मंगल स्कूल हो गया, आपका मेहर हॉस्पिटल हो गया, आपका डाउनटाउन यहाँ पे नज़दीक है, मतलब बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। यूनिक्लो है आपका, डी कैथलॉन यहाँ पे नज़दीक में है। एंड उसके बाद अगर बात करें कॉस्मो मॉल आपका यहाँ पे है, तो मतलब आपको चाहे एंटरटेनमेंट के पर्पज से चाहिए, स्कूल के पर्पज से चाहिए, आपको कॉलेज जाना है, आपको हॉस्पिटल यूज करना है, मतलब यहाँ पे सारी चीज़ें आपको इजीली अवेलेबल हो जाएंगी within the five kilometre of radius. तो ये थी हमारी आज की वीडियो, ये था हमारा आज का फ्लैट। जैसे कि मैंने पहले बोला, आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हमें फीडबैक मिलता है आपसे कि हमारी वीडियो कैसी थी, उसमें क्या चीज़ लैक करती है, आपको और क्या चाहिए, हम क्या इन्फॉर्मेशन और ऐड करें। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी और सुंदर से घर के साथ, किसी और अच्छी सी अफोर्डेबल प्रॉपर्टी के साथ, जहाँ पे आप अपने सपनों का घर बना सकें। So till then, tata, bye bye, take care.